हाय फ्रेंड, आप देख रहे हैं aashi English class channel. आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। आज हम मॉडल्स में can, could और will be able to का यूज देखेंगे। उससे पहले आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है कि जिन लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल aashi English class को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का बटन प्रेस करके रखिए नेक्स्ट वीडियो को देखने के लिए, और अपने फैमिली में लाइक, शेयर और फॉलो करना ना भूलिए। तो चलिए हम अपने टॉपिक पे आते हैं। तो आज मैं मॉडल्स का नेक्स्ट पार्ट बताऊंगी। Can, could, can, could और will be able to आज मैं बताऊंगी। ठीक है सर फ्रेंड, जब भी चलिए यहाँ पे can का मतलब क्या होता है? सकता है, सकती है, सकते हैं, है ना। जब भी किसी सेंटेंस के एंडिंग में मैं कर सकता था, मैं कर सकती थी, हम कर सकते थे, ऐसा जब आएगा तो उसमें क्या लगेगा? Can लगेगा। मतलब can कहाँ लगता है? योग्यता या क्षमता, है ना, एबिलिटी एंड कैलिबर में can लगाते हैं। ठीक है, योग्यता या क्षमता की बात जहाँ पे होती है, जब वहां पे सकता सकती आता है तब can लगाएंगे। उसी तरह could का यूज बता देती हूँ मैं। Could मतलब क्या होता है? सका, सकी, पाया, पाई। कोई भी सेंटेंस के एंडिंग में मैं कर सका, मैं कर सकी, मैं कर पाया या मैं कर पाई, ऐसा जब आएगा तब could लगाएंगे। इस प्रकार will be able to का मैं बताती हूँ। Will be able to में क्या करना है? Will be able to आएगा तो सेंटेंस के एंडिंग में जब कर सकेगा, कर सकेगी, कर पाऊंगा, कर पाऊंगी, जब ये आएगा, है ना। वैसे तो विल का मतलब आप समझ सकते हैं, गागी आएगा तो समझना, लेकिन बी एबल टू है ना, इसीलिए यहाँ पे कर सकेगा, कर सकेगी, कर पाऊंगा, कर पाऊंगी, जब ऐसा आएगा तो क्या लगेगा? Will be able to modals लगेगा। तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ। और ये सारे जो मॉडल्स हैं, हम किसी अच्छे जगह पे, ऑफिस में, कहीं पे भी जब हम अच्छी जगह बात करते हैं, मीटिंग्स में, तो आप ये सब मॉडल्स का यूज करेंगे। बहुत पोलाइट लैंग्वेज है, तो आपको बहुत मतलब कोई भी सुनने वाला सोचेगा इसको बहुत अच्छी इंग्लिश आती है। ये सब बहुत पोलाइट लैंग्वेज है, can, could, है ना। तो यहाँ पे आप ये सब ऑफिस वगैरह में यूज कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको इसका स्ट्रक्चर्स बताती हूँ। स्ट्रक्चर्स में क्या है, वही सब्जेक्ट आएगा, फिर उसके बाद सब्जेक्ट के बाद मॉडल लगाना है, मेन वर्ब का फर्स्ट फॉर्म ही आता है, और ये ऑब्जेक्ट। ठीक है, तो एग्जाम्पल लेके बताती हूँ मैं। सबसे पहले can का यूज बताती हूँ। तो वह कार चला सकती है, है ना, ये सकती है, कार चला सकती है बोल रहा है, मतलब एबिलिटी की बात कर रहा है ना, क्षमता, है ना, क्षमता है यहाँ पे बोल रहे हैं, क्षमता या योग्यता की बात होगी कि तुम्हारी क्षमता है कि कार चला सकती हो। तो आपका सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे? वह सकती इंग्लिश है ना, हिंदी लड़की वाला सी, लड़की वाला वह है तो सी लगेगा, है ना, सब्जेक्ट वह सी। अब मॉडल क्या लगाना है यहाँ पे, सकती है वह कार चला सकती तो can, she can, चलाने को क्या बोलते हैं, ड्राइव, ड्राइव अ कार, है ना, तो she can drive a car. चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पे फ्रेंड्स, उस पर और अच्छी तरीके से समझिए। राज अंग्रेजी नहीं पढ़ा सकता है, यहाँ भी क्षमता योग्यता की बात हो रही है, उसकी एबिलिटी है कि नहीं, वो पढ़ा सकता है कि नहीं, है ना, तो यहाँ भी can model आएगा, ठीक है। तो सब्जेक्ट क्या है, राज, राज, अब मॉडल क्या लगेगा, कैन। अब यहाँ पे क्या है, नहीं पढ़ा सकता है, नेगेटिव है तो इसलिए कैन के बाद नॉट। अब पढ़ाने को क्या बोलते हैं, टीच बोलते हैं, है ना, टीच। ऑब्जेक्ट क्या है, अंग्रेजी, इंग्लिश, है ना, तो Raj can not teach English. समझ में आया फ्रेंड, कैसे यहाँ पे मैंने कैन का यूज किया, यहाँ पे क्यों कैन लगाया है, है ना। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पे और अच्छी तरीके से समझिए। क्या तुम यह सवाल हल कर सकते हो, ये भी आपकी क्षमता की बात पूछ रहे हैं ना, आपके अंदर एबिलिटी है कि नहीं है, आप तुम यह सवाल हल कर सकते हो, तो यहाँ भी कौन सा मॉडल आएगा, कैन आएगा। तो लेकिन यहाँ क्या पहले पूछ लिया तो मॉडल पहले आ जाता है। जैसे और सेंटेंस में टेंसेस में था तो जब क्या वाली बात होती है तो हेल्पिंग वर्ब पहले आ जाता था, तो यहाँ पे मॉडल्स पहले आ जाएगा, ठीक है। सकते हो तो कैन, फिर सेम है तुम सब्जेक्ट है, तुमको क्या बोलेंगे, यू, है ना। हल करने को क्या बोलते हैं, सॉल्व। यह सवाल, यह को दिस, सवाल को question, you can solve this question, है ना। ये था कैन का यूज फ्रेंड। देखिए इसको आप अच्छी तरीके से समझिए, आपको समझ में आ जाएगा। चलिए मैं आपको अब could का यूज बताती हूँ, could कहाँ पे करना चाहिए, है ना। Could का क्या मतलब है, could का बता दिया मैंने, सका सकी आएगा जब, है ना। तो एग्जाम्पल के साथ में मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले देखिए मैंने क्या एग्जाम्पल लिया है, मैं 3 बजे सो सका या मैं 3 बजे सो पाया, है ना, दोनों टाइप के सेंटेंस बन सकेंगे। मैं 3 बजे सो सका या मैं 3 बजे सो पाया, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा मॉडल आएगा, could आएगा। सका, पाया, सकी, ये सब जब भी आएगा तो मैं क्या बोलूँ, could आएगा, है ना। तो अब इसमें सब्जेक्ट क्या है, मैं, मैं को आई, अब कौन सा मॉडल लगेगा, could. I could. सोने को क्या बोलते हैं, sleep, sleep at 3 o'clock, है ना, एट 3 o'clock। Object क्या है अपना, 3 o'clock, ठीक है।
तो चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पे आते हैं। मैं बोरा नहीं उठा पाया या मैं बोरा नहीं उठा सका, दोनों टाइप के सेंटेंस बन सकते हैं। तो यहाँ पे क्या आएगा, सका, पाया, सकी, तो मैंने बताया could. तो यहाँ सब्जेक्ट क्या है पहले देखिए, मैं, आई, है ना, could लगेगा यहाँ पे, सका सकी पाया आ रहा है तो could. नेगेटिव वाक्य बनाना है ना, नेगेटिव सेंटेंस, तो could not, है ना। अब उठाने को क्या बोलते हैं, पिक, पिक the sac, है ना, बोरा होता है इसका मतलब sack. I could not pick the sack, है ना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पे, क्या तुम समय पर पहुंच सके, यहाँ भी सका सकी आ रहा है, है ना, तो could he लगेगा। क्या आ रहा है लेकिन, तो क्या आएगा, तो मॉडल पहले आ जाएगा, है ना, तो could, बाकी सेम तुम सब्जेक्ट है, तो क्या बोलेंगे यू, पहुंचने को क्या बोलते हैं रीच, तो you reach, समय पर बोल रहे हैं ना, पर, तो ऑन टाइम, है ना, could you reach on time. तो फ्रेंड्स ये था could का यूज। आपको could समझ में आ रहा है कि नहीं? देखिए मैंने यहाँ पे could का समझा है, कहाँ पे लगेगा could, model कहाँ आएगा, है ना। तो चलिए मैं आपको next will be able to समझाती हूँ, है ना। एग्जाम्पल लेते हैं पहले, will be able to, ठीक है, कर पाएगी, कर पाएगा, ऐसा जब भी आएगा तो will be able to लगेगा, है ना। गा गी आएगा तो will be able to आएगा, ठीक है, एबिलिटी ही रहेगा, लेकिन गा गी वाला जब सेंटेंस आखिरी में आएगा तब will be able to लगाना, ठीक है। तो एग्जाम्पल से बताती हूँ मैं। वह अंग्रेजी बोल पाएगी, है ना, वह अंग्रेजी बोल पाएगी, इसमें भी एबिलिटी देख रहे हैं ना, वह अंग्रेजी बोल पाएगी, है ना। तो अब सब्जेक्ट क्या है वह, तो सी, है ना। अब यहाँ क्या लगाना है, सब्जेक्ट के बाद मॉडल लगाना है, तो she will be able to, बोलने को क्या बोलते हैं स्पीक, ऑब्जेक्ट क्या है हमारा इंग्लिश, अंग्रेजी। She will be able to speak English, वह अंग्रेजी बोल पाएगी, है ना। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पे और अच्छी तरीके से समझ में आएगा आपको। मैं उसकी मदद नहीं कर सकूंगा, है ना, मेरी एबिलिटी नहीं है, मैं उसकी मदद नहीं कर सकूंगा, है ना, गा आ रहा है, नहीं कर सकूंगा, एबिलिटी की भी बात हो रही है और गा आ रहा है, तो अपन को क्या लगाना है, will be able to, है ना। तो सब्जेक्ट क्या है, मैं, मैं को क्या बोलते हैं आई, है ना। अब मॉडल कौन सा लगाना है अपने को, will be able to, लेकिन ये नेगेटिव सेंटेंस है, नहीं कर सकूंगा, है ना, तो अपन को इसको नेगेटिव बनाना, तो will not be able to, मदद को क्या बोलते हैं हेल्प, उसकी को क्या आ जाता है जब यहाँ ऑब्जेक्ट में आता है तो उसकी हर हो जाता है ना, हेल्प हर।
I will not be able to help her. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए और एग्जाम्पल से आपको समझाती हूँ मैं। क्या तुम उसे डांट पाओगे? यहाँ भी एबिलिटी की बात हो रही है, लेकिन गागी वाला आ रहा है तो क्या आएगा, will be able to, है ना। क्या तुम उसे डांट पाओगे? अब क्या वाला आ रहा है तो क्या होता है, क्या की बात जब आती है तो हेल्पिंग वर्ब या मॉडल पहले सामने में आ जाता है, तो इसमें हमारा क्या मॉडल लगेगा, will be able to, तो पहले मॉडल सामने आएगा। Will subject क्या है, तुम, तुमको क्या बोलते हैं, यू, है ना। Will you be able to, डांटने को स्कॉल्ड, स्कॉल्ड उसे को हिम, है ना। Will you be able to scold him, है ना। तो फ्रेंड्स ये था हमारे आज के तीन मॉडल्स। आप अच्छे तरीके से मेरे वीडियो को देखिए, आपको तीनों मॉडल समझ में आ जाएंगे। और ऑफिस वगैरह में, कहीं मीटिंग्स में ये सारे मॉडल्स यूज करेंगे, आपको सब कोई भी सुनने वाला बोलेगा बहुत अच्छी इंग्लिश आती है। और ये बहुत पोलाइट लैंग्वेज है, मैं बार बार बोल रही हूँ, बहुत पोलाइट लैंग्वेज है। आप इसे यूज करिए, अपने रोजमर्रा की लाइफ में भी आप यूज करिए। और आप मेरे वीडियो को देखते रहिए और अच्छी इंग्लिश सीखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहिए aashi English class के साथ में, और मेरे वीडियो को लगातार देखते रहिए। एक वीडियो को 2-4 बार देखिए, जिससे आपको अच्छी तरीके से समझ में आएगा और आप समझ सकेंगे और बहुत जल्दी आप इंग्लिश बोलना भी सीख जाएंगे, समझना लिखना भी आपको आ जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my videos friend.